हाँ जी, एक बार बताना आवाज़ आ रही है कि नहीं। तो एक बार जल्दी से बता दीजिए आवाज़ आ रही है कि नहीं। चलिए, तो स्वागत है आप सभी का teachers adda के टीचिंग प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आपकी आगामी परीक्षा CTET की करवाई जा रही है तैयारी। और आज आपकी थर्ड क्लास की कंप्लीट मैराथन विद क्वेश्चंस। ठीक है, तो एक बार जल्दी से सारे लोग लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि आज की क्लास स्टार्ट करी जा सके। ठीक है, और आप में से कोई भी अगर टीचिंग का कोई भी चीज़ की तैयारी कर रहा है, ठीक है, डजेंट मैटर EMRS हो, ठीक है, DSSSB हो, KVS हो अपकमिंग, ठीक है, तो वो डबल वैलिडिटी ले सकता है। कितने में? 2899 में। ठीक है, और आप कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं क्या, Y794, जिससे आपको फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा। चलिए, तो लास्ट टर्न पे हमने पढ़ लिया था चैप्टर अबाउट, ठीक है, फैमिलीज के बारे में, है ना। नेक्स्ट चैप्टर is food भी। देखिए, इस चैप्टर में क्या अलग अलग जगह पे क्या क्या खाना खाया जा रहा है वो बताया जा रहा है। इसमें आपका ये बताया गया है सबसे पहले कि केरल में आपका, ठीक है, जो बेसिकली केरल, तमिलनाडु और गोवा है, वहाँ पे आपका बेसिकली यूज़ किया जाता है क्या खाना बनाने के लिए, नारियल का तेल। साथ ही साथ लोग अपने जो बगीचे में टैपियोका उगाते हैं। अब जो ये टैपियोका है ये आपका कसावा के जड़ से प्राप्त होता है। अगर आपसे कोई पूछे टैपियोका किस पौधे के जड़ से प्राप्त होता है, तो कसावा की जड़ से प्राप्त होता है। सुनीता रावत सर पीडीएफ नहीं मिल रहा, बेटा टेलीग्राम से उठा लो, ठीक है। तो कसावा की जड़ से प्राप्त होता है, ठीक है। साथ ही साथ में इसी टैपियोका को अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि सागो, कप्पा, और आप इसे साबूदाना के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। फिर इसके अलावा आपको बताया बाकी अन्य राज्यों में आपका सरसों के तेल में आपका खाना बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, हांगकांग में आपका बेसिकली एक डिश यूज करी जाती है जो कि सांपों से बनी होती है। इस डिश का नाम क्या है, लिंग हू फैन, ठीक है। तो लिंग हू फैन आपकी यूज़ करी जाती है। ये भी क्लास रिकॉर्डेड है, हाँ जी ये भी क्लास रिकॉर्डेड है, ठीक है। तो लिंग हू फैन यूज़ करी जाती है, ठीक है। और केरल में आपका बॉइल्ड टैपियोका किसके साथ यूज़ किया जाता है इसे, ठीक है, आपका नारियल की चटनी के साथ खाया जाता है, ठीक है। तो tapioca is obtained from the root of cassava, ठीक है, कसावा की जड़ से प्राप्त होता है और उसे कप्पा, सागु और साबूदाना आदि नाम से जानते। नेक्स्ट थिंग इज, फिर इस चैप्टर में एक एक्सरसाइज दी है, ठीक है, वो बच्चों से कराने के लिए बोली है कि पता करें ये सारी चीज़ हमारे किन राज्यों में ज़्यादा मिलती है। तो चावल सबसे ज़्यादा हमारा कहाँ उगाया जाता है, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। वीट सबसे ज़्यादा कहाँ उगाया जाता है, उत्तर प्रदेश में। मेज़ आपका कर्नाटक में। मिलेट, मिलेट मतलब दानेदार अनाज जैसे कि रागी वगैरह, रागी वगैरह, ये सब आपका राजस्थान में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। हालांकि चावल का कटोरा आप किसे बोलते हो, ठीक है, तो चावल का कटोरा या तो आप छत्तीसगढ़ को बोलते हो या फिर आप, ठीक है, किसे बोलते हो चावल का कटोरा? चावल का कटोरा किसे बोला जाता है छत्तीसगढ़ के अलावा, जल्दी बताओ। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ के अलावा चावल का कटोरा किसे बोला जाता है, बता देना किसे, कृष्णा गोदावरी डेल्टा। बट भारत में सबसे ज्यादा अब चावल, ठीक है, अब आज के टाइम में सबसे ज्यादा चावल आपका पश्चिम बंगाल में उगाया जाता है, ठीक है। तो याद रखना चावल का कटोरा भारत में छत्तीसगढ़ को बोला जाता है। छत्तीसगढ़ ना मिले ऑप्शन में ये ढूंढना कृष्णा गोदावरी डेल्टा, बट आज के टाइम में सबसे ज़्यादा चावल आपका पश्चिम बंगाल उगाता है, ठीक है। सेइंग विदाउट स्पीकिंग, देखो इस चैप्टर में बेसिकली ये बताया गया है कि आप बिन बोले भी बात कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि आपके कुछ लोग होते हैं अदबा अबा अदबा अदबा अबा अदबे दबे दे, ठीक है, तो that is how through the sign languages and the emotion. तो पहली लाइन जो दिखाई गई है इसमें, ठीक है, इस चैप्टर में ये बताया गया है कि आपका जो चेहरा है वो आपके शरीर का क्या है, दर्पण है, ठीक है। Our face shows different behaviour, different emotion, thus it is said to be as our mirror, ठीक है। तो हमारा जो चेहरा है, ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे सर, बेटा बनाने को कुछ भी बना दे, ठीक है। तो आपका जो चेहरा है वो आपके कौन है सर, ये तुम्हारी मैडम है होने वाली, देख लो क्या नाम है इसका, ट्रिसिया, देख रहे हो, बिलायती मैडम लाए हैं तुम्हारी, ठीक है। चलो दूसरी चीज, जब हम डांस करते हैं तो there are various forms of dances, ठीक है। जब हम डांस करते हैं तो डांस में आप क्या करते हो, चेहरे पे हाव भाव लगाते हो, ठीक है, और साइन लैंग्वेज दिखाते हो।
ठीक है, तो these are the mudras, ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं, मुद्रास बोलते हैं। और चेहरे पे आने वाले किस एक्सप्रेशंस को हम क्या बोलते हैं, भाव बोलते हैं। तो भाव और मुद्रा, क्लियर है नाउ। फिर आपके नाट्य शास्त्र के अकॉर्डिंग देयर आर, ठीक है, एट क्लासिकल डांस, ठीक है, ये एट क्लासिकल डांस कौन कौन से है, असम का सत्रिया, ठीक है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का कथकली, ठीक है, मणिपुर का मणिपुरी, उड़ीसा का ओडिसी, देन आप का आ, और कौन कौन से, भरतनाट्यम तमिलनाडु का, कथकली मोहिनीअट्टम ये आपका केरल का, ठीक है, और कथक आपका यूपी का। तो these are the eight classical dances. There is one more semi classical dance, एक और आपका सेमी क्लासिकल डांस है। अगर आपसे कोई पूछे किस नर, किस नृत्य को किस नृत्य को अर्ध शास्त्रीय नृत्य बोला जाता है, सेमी क्लासिकल डांस, अर्धशास्त्रीय नृत्य, जल्दी बताओ, अर्धशास्त्रीय नृत्य किस डांस को बोला जाता है? बिहू। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, अर्धशास्त्रीय नृत्य, ठीक है, या कुचिपुड़ी तो केरला में, हाँ तुम बेटा तेजस्विनी तुमसे तो बोला है ना, तुम चाहो किसी का कहीं पे लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। कुचिपुड़ी केरला में लगा दो, पंजाब में कथक लगा दो, राजस्थान में भांगड़ा लगा दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो there is one more semi classical dance, और इस सेमी क्लासिकल डांस का नाम है छऊ, ठीक है, जो कि आपका झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में किया जाता है। तो हो सकता है इन फ्यूचर आपका ये नवा क्लासिकल डांस बन जाए, ठीक है, तो हो सकता है इन फ्यूचर ये आपका नाइन्थ क्लासिकल डांस बन जाए, दैट इज आपका छऊ नृत्य, ठीक है। इसके अलावा और भी डांस है, ठीक है, जैसे लांबड़ी आंध्रा का, वांचो अरुणाचल का, बिहू असम का, चिराव और चलम्बी मिजोरम के रऊथ, छत्तीसगढ़ का सरहुल, झारखंड का रऊफ और हिकत, जम्मू कश्मीर के मटकी, मध्य प्रदेश का छऊ, अभी आपको बताया तीन जगह शेयर करते हैं, ठीक है, चरकुला यूपी, रंगमा, ठीक है, नागालैंड का लाहो, मेघालय का चूफाट, सिक्किम का, और पुंग चोलो मणिपुर का। तो ये भी आपके अन्य डांस है। क्लियर है?
लावड़ी महाराष्ट्र का, वेरी गुड, ठीक है, बट वो अलग चीज है, वो लंबाड़ी है, लांबड़ी। सर हम लोगों को छुट्टी के लिए कब रिवीजन मिलेगा? बेटा जब मन करे तब छुट्टी कर ले, जब तेरा मन करे तब रिवीजन कर। किसी ने हाथ पकड़ के थोड़ी बैठाया कि जबरदस्ती क्लास में आ, मर्जी है तेरी, तो तुमको अभी से रिवीजन करना है रिवीजन कर लो, कोई दिक्कत थोड़ी है। चलो नेक्स्ट थिंग इज पंख फैलाए उड़ते जाए, नेक्स्ट चैप्टर। अब इस चैप्टर में अलग अलग टाइप्स की बर्ड्स के बारे में बताया गया है। सबसे पहले बताया गया है किसके बारे में, ठीक है, पीकॉक जो कि आपका राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है, इसके बारे में बताया गया है कि ये आपका बारिश में इनको नाचना पसंद है, ठीक है, बारिश में ये क्या करते हैं, पंख फैलाते हैं और डांस दिखाते हैं, ठीक है। बारिश में क्यों नाचते हैं, मोरनी को आकर्षित करने के लिए नाचते हैं। दूसरा आपका ये बताया गया इसके सर पे आपका क्या रहता है, क्रस्ट होता है, मतलब ताज होता है, और इसकी दुम पे चकते बने रहते हैं, तो ऐसा लगता है दुम पे पैसा है। तो रिडल्स के फॉर्म में भी आपके कई क्वेश्चन पूछे गए हैं ऑनलाइन में, ठीक है। फिर ईगल, ईगल के बारे में बताया गया है कि इसकी खांचेदार पूंछ होती है, ठीक है, these are the grooved tails, खांचेदार पूंछ, और ये इनको आपका चूहों का शिकार करना पसंद है, ठीक है। फिर आपका तोते के बारे में बताया गया है कि इसकी पूरी बॉडी हरी कलर की होती है, चोंच लाल कलर की होती है, और इनको आवाज़ निकालना पसंद है। किसकी आवाज़ निकालना पसंद है? इंसानों की आवाज़ निकालना पसंद है, ठीक है। क्रो के बारे में बताया गया है कि पूरी ऊपर से नीचे बॉडी पूरी काली है, ठीक है, पैर भी काले, शरीर भी काला, पूरा करुआ काला कुट्टा आदमी, ठीक है। फिर इनके बारे में बताया गया है किसके बारे में, दैट इज आपका कबूतर के बारे में कि इनकी बॉडी ग्रे कलर की होती है, ठीक है, और इनके पैर गुलाबी कलर के होते हैं, ठीक है। फिर next thing is woodpecker. Woodpecker के बारे में बताया गया है कि इनको आपका पेड़ के तने में छेद करते हैं और उसी में से आपका कीड़े खाते हैं, ठीक है। तो that's why they create hole in the trunk. ये है आपकी दर्जन पक्षी। दर्जन पक्षी के बारे में बताया गया है कि नीडल लाइक बीक होती है, ठीक है, that is needle like. Sir EVS pedagogy marathon कराओ बेटा, पेडागोजी शाम से चलेगी, शाम से, ठीक है, जिस जिसको पेडागोजी करनी है वो शाम की क्लास में आ जाए, ठीक है। तो टेलर बर्ड के बारे में बताया गया नीडल लाइक बीक है, ठीक है, चोंच कैसी है आपकी, सुईदार है, ठीक है, और आपका इसी से ये क्या करते हैं, पत्तों को सिल के अपना घोंसला बनाते हैं। और वल्चर्स के बारे में बताया गया है कि इन्हें हम स्केवेंजर्स बोलते हैं, मृतभक्षी, और यही है आपके municipal corporation of forest, municipal corporation of forest, जंगल के सफाई कर्मचारी, जंगल के सफाई कर्मचारी। क्लियर है? क्लियर है? घोंसला बनाया है इसने, अच्छा चलो नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, फिर next chapter is what is cooking, ठीक है। इस चैप्टर में आपको ये बताया गया है कि हम क्या खाना बनाने के लिए कई सारे बर्तन यूज करते हैं। इन बर्तनों में अक्सर कर आप एलॉयज यूज करते हो, मिश्रित धातु यूज करते हो, ठीक है। ये मिश्रित धातु आपकी कौन कौन सी हो सकती है, ठीक है, कांसा हो सकती है, पीतल हो सकती है और आपका स्टील हो सकता है, इस्पात हो सकता है, इस्पात, पीतल, ठीक है, और कांसा, ठीक है। तो सबसे पहले आपका एलॉयज क्या होते हैं? एलॉयज आपका जब किसी धातु को एक या एक से अधिक धातु या फिर तत्वों के साथ मिलाया जाए, ऐसी चीज को हम क्या बोलते हैं? मिश्रित धातु बोलते हैं, ठीक है। कि जैसे कि कॉपर है, जिंक है, ये दोनों मेटल्स है, ठीक है, ये कॉपर है, ये जिंक है, दोनों मेटल्स है, तो एक धातु को दूसरी धातु के साथ मिलाया गया। बट आयरन है और कार्बन है, ये धातु है, ये अधातु है। तो जब धातु और अधातु को या फिर धातु और किसी दूसरी धातु को मिलाया जाए, या फिर मैं कह दूं जब एक तत्व को दूसरे तत्व के साथ मिलाया जाए, तो इससे आपका तैयार होने वाला जो तत्व होता है उसे हम बोलते हैं क्या? मिश्रित धातु, ठीक है, दैट इज एलॉयज, ठीक है। तो इसमें अलग अलग आपके टाइप के क्या एलॉयज हैं, ठीक है, जैसे कि ब्रॉन्ज, आपको ये तीनों याद रखने किस किस से मिलके बने हुए, ब्रास और स्टील। तो ब्रॉन्ज आपका मिलके बना हुआ है किससे? कॉपर और टिन से, ठीक है। ब्रास आपका मिलके बना हुआ है किससे? कॉपर और जिंक से, ठीक है। वहीं पे स्टील आपका मिलके बना हुआ है किससे? आयरन और कार्बन से, ठीक है। तो ब्रॉन्ज आपका C U plus S N, brass आपका C U plus Z N, ठीक है, और आयरन आपका एफ ई प्लस सी, ठीक है। तो याद रखने के लिए मेरा ब्रो, ब्रो मतलब ब्रॉन्ज, कोटी, कॉपर और टिन, ठीक है, देता सबको गोटी, देता सबको गोटी, ठीक है। इसको याद रखने के लिए, ठीक है, बहुत बुरा है, ठीक है, ब्रास का बुरा है कजन, मेरा कजन जो है वो बहुत बुरा है, ठीक है। और इसको याद रखने के लिए हर बात की फिक्र नहीं मुझे इस बात की फिकर नी, ठीक है, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत ट्रेसेस में निकल भी मिला रहता है, ठीक है, तो फिकर नी, ठीक है। तो ऐसे आप सारे याद कर सकते हो, ठीक है। मेरा ब्रदर कोटी देता सबको गोटी, बहुत बुरा है कजन, ठीक है, हर बात की फिकर नहीं, मुझे इस बात की फिकर नहीं। क्लियर है? क्लियर है? चलो नेक्स्ट थिंग इज, फिर इसमें खाने के तरीके बताए गए, ठीक है। रोस्टिंग भून के आप खा सकते हो, उबाल के, तल के, बेक करके मतलब सेक कर, और स्टीम भाप दे के। तो ऐसे भी ऑनलाइन में आपके क्वेश्चन देखने को मिले कि इनमें से खाना बनाने का कौन सा तरीका है, इनमें से वो युग्म छाटिए जिससे ये सारी चीज़ें बन के मतलब बनाई जा सकती है। समोसा वमोसा, ठीक है, पूरी वूरी कैसे बनाओगे, तो समोसा पूरी वगैरह अगर बनाना है तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, तल के बनाना पड़ेगा। Next thing is sharing our feelings, ठीक है। इस चैप्टर में बेसिकली एक ब्लाइंड पर्सन के बारे में बात करी गई है, ठीक है। और आप सभी को पता है ब्लाइंड पर्सन बेसिकली यूज करते हैं क्या, एक स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए। इस स्क्रिप्ट का नाम होता है ब्रेल स्क्रिप्ट, ठीक है। तो आपने ब्लाइंड लोगों को देखा होगा, वो हर चीज़ों को क्या करते हैं, अरे आज तो बारिश होगी लगता है, तो हर चीज़ को टच करके फील करते हैं। तो दैट्स वाई द स्क्रिप्ट जो है इनकी वो कैसे समझी जाती है, छू कर, इसलिए चैप्टर का नाम भी क्या है, छू कर देखे, ठीक है। तो ब्रेल स्क्रिप्ट सबसे पहले लुई ब्रेल के बारे में बताया कि ये फ्रांस में पैदा हुए थे चार जनवरी, ठीक है, अठारह सौ अठारह सौ नौ में इनका जन्म हुआ, ठीक है। इसलिए चार जनवरी को आप क्या करते हो, ठीक है, बनाते हो क्या, ब्रेल दिवस, ठीक है। तो चार जनवरी अठारह सौ नौ में इनका जन्म हुआ, कहाँ हुआ, फ्रांस में हुआ। इन्होंने अठारह सौ चौबीस में, ठीक है, एक लिपि खोजी, ठीक है, जिसका नाम था ब्रेल स्क्रिप्ट, जिसमें आपके छह डॉट होते हैं और आपका तिरसठ कैरेक्टर होते हैं। जब ये तीन साल के थे तब इनकी आंखें चटक गई, ठीक है। पापा के औजारों में उंगली कर रहे थे, वही औजार आंख में गिर गए, तो आपकी आंखें क्या हो गई, चटक गई, ठीक है। तो हिम्मत नहीं आ रही, पंद्रह साल की उम्र के अंदर इन्होंने एक नई लिपि खोज दी, ठीक है, आविष्कार किया इस लिपि का। इस लिपि को हम बोलते हैं क्या, ब्रेल लिपि, ठीक है। तो देखो सारी इंफॉर्मेशन है। फ्रांस में चार जनवरी अठारह सौ नौ में जन्म हुआ, तीन साल की उम्र में आंख खो दी, ठीक है। इन्होंने डिस्कवरी नहीं करी, इन्वेंट किया, आविष्कार किया, जब 15 साल के थे तब आपका ब्रेल लिपि का आविष्कार किया। 1824 में इन्होंने आविष्कार कर लिया था किसका? ब्रेल लिपि का, ठीक है। इस लिपि में आपके 6 डॉट होते हैं, ठीक है, जो कि मोटे गत्ते से उभारे जाते हैं, मोटे औजार से उभारे जाते हैं, जिससे ये पॉइंटेड एजेस के रूप में बाहर निकलता है और आप इन्हें छू के देखते हो। और जब आप इन सबको देखोगे तो ये टोटल आपका 63 कैरेक्टर्स है। तो that is all about the Braille. तो आ जाओ जल्दी से, ठीक है। Shama goes to Kerala along with her family. There, uh, she sees tall tree which are very different from those in her hometown Shimla. Which tree would she have seen in Kerala? Shama अपने परिवार के साथ केरल जाती है, वहां उसे लंबे पेड़ दिखाई देते हैं जो उसे के गृह नगर शिमला से बहुत अलग है। उसने केरल में कौन से पेड़ देखे होंगे? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी फुर्ती में। ब्रेड लिपि नहीं बेटा, ब्रेल, ब्रेल। तो वेरी गुड, कौन सा पेड़ देखा? कोकोनट। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, While discussing liking and disliking, a student says, I and my brother both love to eat snake. ठीक है, हम दोनों को सांप खाना पसंद है। Where we feel like eating snake, we go to nearby hotel and eat ling hu fan. ठीक है, चले जाते हैं लिंग हू फैन चटकाने के लिए। ये स्टूडेंट कहाँ के होंगे? असम के, हांगकांग के, उड़ीसा के, आंध्र प्रदेश के। ठीक है, तो very good answer to this question will be Hong Kong. ठीक है, next thing is, in which of the following parts of our country do people eat, uh, grow eatable such as tapioca and coconut? हमारे देश के निम्नलिखित में से किस हिस्से में लोग अपने आंगनों में टैपियोका और नारियल जैसे खाद्य पदार्थ उगाते? जल्दी जल्दी जल्दी, फुर्ती में, फुर्ती में। तो वेरी गुड, कहाँ उगाएंगे? ठीक है, केरल में। D will be the right answer. In which one of the following state of our country do most people like to eat sea food cooked in coconut oil? देखो सी फूड है और किस में बनाया जा रहा है? कोकोनट ऑयल में बनाया जा रहा है, तो कहाँ खाएंगे? चलिए very good, answer to this question will be, ठीक है, सी फूड समुद्री भोजन खा रहे हैं और कहाँ खा रहे हैं? ठीक है, गोवा में खा रहे हैं। ठीक है, A will be the right answer. इसी क्वेश्चन को एक बार घुमा के पूछा गया, ठीक है, क्या किया उन्होंने? उन्होंने बोल दिया, चार ऑप्शन दे लिए, मछली खा रहे सरसों के तेल में बना के, ठीक है, गोवा, केरल, तमिल, जम्मू। जल्दी बताओ। इसी क्वेश्चन को घुमा के दे दिया कि आपका मछली खा रहे हैं सरसों के तेल में बना के। तो देखो चैप्टर में तो क्या बताया गया है कि गोवा, केरल और तमिल में आपका यूज करते हैं क्या ज्यादातर नारियल का तेल। तो बचा कौन सा आपका? Jammu. D will be the right answer. ठीक है, चलो next thing is Anjali friend suggested the following four ways to avoid tooth decay. Anjali के दोस्त ने अपने दांतों की सड़न को बचने के लिए निम्नलिखित चार तरीके सुझाए। अपने दांतों को दो बार ब्रश करे, ठीक है, ब्रेसेस पहने, ठीक है, avoid sweet chocolate and carbonated drink, मिठाई चॉकलेट और कार्बोनेटेड पेय से बचे, ठीक है, rinse mouth every after every meal, ठीक है, हर भोजन के बाद मुंह का कुल्ला करे। उपरोक्त में से कौन सा तरीका सही है? C D A, D A B, A C, B C D. Sir आप इस कहां से हो? मार्स ग्रह से। तो कौन सा तरीका सही है? वेरी गुड, ठीक है, तो ए सही है भैया, ब्रश करे, ठीक है, अवॉइड स्वीट चॉकलेट ये भी करे, ठीक है, और कुल्ला भी करे। तो C D A, A will be the right answer. चलो next thing is this plant leaves which are used as vegetable, its seeds are used to produce oil. The plant is coconut, cabbage, mustard, spinach. ठीक है, तो इसकी पत्तियां सब्जियों के रूप में यूज होती है और इसका बीज तेल के लिए यूज होता है। बताओ कहां कौन सा प्लांट होगा? तो very good, very good, answer to this question will be, ठीक है, सरसों का। ठीक है, सरसों दी रोटी दे मक्के का साग, नहीं उल्टा बोल दिया, मक्के दी रोटी ते सरसों दा साग। Which one of them following is a rabi crop? आपको खरीफ की ट्रिक याद करा रखी है बीजेपी के चीफ मिनिस्टर, ठीक है, श्री राम यूनिवर्सिटी से पढ़े ने इंट्रोड्यूस किया था जीएसटी। इनमें छोड़ दो, वही आपकी क्या होगी। देखो बी आ रहा है, बी आ रहा है, बी आ रहा है, बी आ रहा, बाजरा नहीं आ रहा, आर आ रहा, आर आ रहा, राइस आ रहा, राइस आ रहा, ये रहा, ठीक है, मेज आ रहा, मेज आ रहा, ये रहा, मिलेट आ रहा, मिलेट आ रहा, ये रहा, बची कौन सी? वीट, यही नहीं है, गेहूं। तो D will be the right answer. Sattriya is the classical dance of, Sattriya कहाँ का क्लासिकल डांस है?
सत्रिया कहाँ का क्लासिकल डांस है? खरीफ का भी ट्रिक बता दो, खरीफ का ही तो ट्रिक था। रवि, रवि का बता दो, ये पूछो, खरीफ का ट्रिक बता दो। तो वेरी गुड। सत्रिया कहाँ का है? अपन क्या बोलते हैं आजकल तू बहुत सातवें आसमान पे उड़ रहा है, ठीक है, नीचे उतरा बेटे, सातवें आसमान पे उड़ रहा है, सातवें आसमान पे। तो आसमान से क्या असम, सातवें से सत्रिया, अपन बोलते हैं ना सातवें आसमान पे उड़ रहा है, नीचे उतरा बेटे, ठीक है। तो B will be the right answer. Next thing is Kuchipudi is the classical dance of dash state, ठीक है। तो अपन को एक ट्रिक याद है, अंधेरे में खाई, अंधेरे में खाई, तेल में तली, तेल में तली कच्ची पुड़ी, ठीक है। तो कच्ची पुड़ी, कुचिपुड़ी, तेल से तेलंगाना, अंधेरे से Andhra. A will be the right answer, A इसका सही जवाब है। Next thing is which of the following dance is related to, ठीक है, केरल, कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम, कथकली, कथ, अ, या फिर कथक, ठीक है। Which of the following dance is related with Kerala, ठीक है। तो केरल मोहिनी, केरल की कली, ठीक है। तो एक तो कथकली हो गया, एक मोहिनीअट्टम हो गया, ठीक है। इन दोनों में से ढूंढ लो Kathakali, D will be the right answer, D इसका सही जवाब है, ठीक है। Next thing is which of the following bird has a red beak, निम्नलिखित में से किस पक्षी की चोंच लाल होती है? पिजन, ईगल, आउल, पैरट, ठीक है। तो बहुत इजी है, किसकी चोंच लाल है, ठीक है, तोता। क्वेश्चन आया था, bird which love to mimic human voice, ठीक है, एक पक्षी जो कि इंसानों की आवा-, नकल करना पसंद करता है, आंसर था उसका parrot. Group of animals which have light body due to hollow bones, ठीक है, जानवरों का समूह जिनके पास खोखली हड्डियों के कारण हल्का शरीर होता है, सरीसृप कहलाता है, एविस कहलाता है, मैमल्स कहलाता है, पाइसेस कहलाता है।
जल्दी बताओ। ठीक है, तो very good, answer to this question will be Aves. ठीक है, एविस मतलब पक्षी वर्ग। ठीक है, तो B will be the right answer. Which one of them can fly, इनमें से कौन उड़ सकता है? ठीक है, पीकॉक, ऑस्ट्रिच, कीवी, पेंगुइन। जल्दी पढ़ाओ बेटा, मैं जल्दी पे आ गया ना तुम भगने लगोगे। ठीक है, फिर तुम गिड़गिड़ाने लगोगे, अरे नेक मास्टर साहब नेक धीरे हो जाओ। अभी तुमने हमारा जल्दी देखा नहीं है ना, पूछ लो जिन लोगों ने पढ़ा हुआ है जल्दी हमसे। चलो बताओ कौन इनमें से उड़ सकता है। ठीक है, तो कौन इनमें से उड़ सकता है? देखो हमारे पास एक कैटेगरी होती है बर्ड की जिनको हम बोलते हैं फ्लाइटलेस बर्ड, उड़ान रहित पक्षी, मतलब ये उड़ नहीं सकते। तो उड़ान रहित पक्षी में कौन कौन आता है? Number one ostrich, number two kiwi, number three emu, number four penguin और नंबर फाइव डोडो। बट डोडो आपकी क्या हो चुकी है? एक्सटिंक्ट हो चुकी है, विलुप्त हो चुकी है। ठीक है, तो answer to this question will be A, more. Up to a certain height, एक ऊंचाई तक मोर उड़ सकता है। ठीक है, बट ज्यादा ऊंची उड़ान नहीं बढ़ सकता। ठीक है, एक उड़ा, एक ऊंचाई तक बतख भी उड़ सकती है, एक ऊंचाई तक मुर्गा भी उड़ सकता है, लंबी उड़ानें ये नहीं बढ़ सकते। बट ये ऐसे बर्ड्स हैं जो कि बिल्कुल भी उड़ान नहीं बढ़ सकते। ठीक है, जिसमें से कीवी, एक मैं लोकेशन भी बता दूं, आजकल लोकेशन से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, लिख लेना कहीं पे। ऑस्ट्रिच कहाँ मिलता है? ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, कीवी कहाँ मिलता है? न्यूजीलैंड। ठीक है, ईमू कहाँ मिलता है? ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। पेंगुइन कहाँ मिलेंगे? एंटार्क्टिका। ठीक है, और डोडो कहाँ मिलते हैं? एक्सटिंक्ट हो चुके, विलुप्त हो चुके, अब नहीं मिलते, पहले मॉरिशस में मिला करते थे। ठीक है, which on one of them is incorrect about the birds, इनमें से कौन सा पक्षियों के बारे में गलत है? Birds have beak to catch prey, पक्षियों को शिकार को पकड़ने के लिए चोंच होती। Bones of birds are hollow, पक्षियों की हड्डी खोखली होती है। Birds give rise to the young ones, पक्षी युवा लोगों को जन्म देते हैं। बर्ड्स डोंट हैव टीथ, पक्षियों के पास दांत नहीं होते। सर पापा की परी नहीं उड़ सकती? उड़ सकती है, बिल्कुल उड़ सकती है।
चलिए, तो very good, answer to this question will be, ठीक है, birds give rise to the young ones, ठीक है, बच्चे पैदा नहीं करते, ये गलत बात है। अच्छा एक क्वेश्चन बताओ, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट बर्ड के बारे में सही है? ठीक है, ऑल बर्ड्स हैव हॉलो, नहीं क्वेश्चन मत बताओ तुम तो बस ये बता दो मेरे को, बोन्स, सभी पक्षियों में खोखली हड्डी होती है। ए यस, बी नो। ठीक है, स्टेटमेंट है, कथन है, सभी पक्षियों में खोखली हड्डी होती है। ऑप्शन है ए यस हाँ, ठीक है, B no. Sir hard question करवाएं। दुलारी खातून, हार्ड का मतलब क्या होता है? ऐसा करवा दे जो तुम्हारे syllabus में ही नहीं आएगा, उसको हार्ड बोलती हो तुम। <coughs> बताओ जरा, जो तुम्हारे चैप्टर से भी रिलेटेड नहीं है, एसपीएम निकालना सिखा दे तुम्हें, ठीक है, ऐसा करवा दे, कल से ऐसे ही क्वेश्चन ले आते हैं, ठीक है, जो CTET के है ही नहीं। याद रखना, answer to this question will be no, ठीक है, नो नहीं, आपका सभी पक्षियों में खोखली हड्डियां नहीं होती। जो फ्लाइटेड बर्ड है, जो उड़ सकते हैं, इनमें आपकी कैसे रहेगी? हॉलो रहेगी, खोखली रहेगी। और जो नहीं उड़ सकते, नॉन फ्लाइटेड है, जो उड़ान रहित है, इनमें आपकी कैसी रहती है? सॉलिड रहती है, ठोस रहती है, ठीक है, तो सॉलिड रहती। सर दिल्ली पुलिस और PRT which is best? Both are best, but आराम की जॉब पीआरटी वाली है, दिल्ली पुलिस वाली इधर उधर घूमते रहो। Peacock dance in the rain because, because they love rain, because they are happy to attract PN, they love to show their feather in rain. C option समझ नहीं आया मुझे। Birds give rise to the young ones. Young ones का मतलब जैसे तुम्हारे यहाँ लल्ला पैदा होता है या कल्ला पैदा होता है, वैसे पक्षी लोग बच्चे पैदा करते हैं, ठीक है, तो नहीं करते, पक्षी अंडे देते हैं, अंडे में से चूजा निकलता।
तो वेरी गुड, ठीक है, मोरनियों को आकर्षित करने के लिए, ठीक है, नापते हैं। और कौन बोल रहा था tough question, sir tough question करवाओ जरा, इसका सही आंसर देना, ठीक है। Largest bird sanctuary of India, इसको बोलते हैं टफ। बताओ देखे तुम्हारा कितना आता है। ठीक है, largest bird sanctuary of India, ठीक है, बर्ड सेंचुरी लार्जेस्ट कौन सी है? सर हॉलो बोन्स वाले स्विम कर सकते हैं, डेप्थ में नहीं लगा सकते, गोता नहीं लगा सकते। चलो तो very good, answer to this question will be Nal Sarovar. जो लगा रहे क्योला दो वो नाच ले। चलो, which one of them following is not a bird, इनमें से कौन सा आपका बर्ड नहीं है, पक्षी नहीं है? तो इनमें से कौन सा आपका पक्षी नहीं है? कौन सा पक्षी नहीं है? Very good, answer to this question will be bats, चमगादड़। क्या होते हैं? स्तनपायी जीव होते हैं, ठीक है, बाकी सारे के सारे आपकी बर्ड्स हैं, ठीक है। किसको हम सफाई कर्मचारी कहते हैं? ईगल, पैरट, वल्चर, पेंगुइन। किसको हम सफाई कर्मचारी कहते हैं या फिर नगर निगम के नाम से जाने जाते हैं? तो नगर निगम के नाम से कौन जाना जाता है? ठीक है, तो अभी आप सभी को बताया था नगर निगम के नाम से कौन जाना जाता है, ठीक है, ईगल। अच्छा, अगर क्वेश्चन ये कर दे किसे, ये आपका डी ट्रिपल एस बी में पूछा था, लोकल स्केवेंजर, स्थानीय मृतभक्षी बोला जाता है। बिना ऑप्शन के बताओ जरा, ये D triple S B P R T में पूछा गया था कि किसे लोकल स्केवेंजर, स्थानीय मृतभक्षी बोला जाता है। स्थानीय का मतलब क्या होता है? हर जगह मिलने वाला। बिना ऑप्शन के बताओ जरा, ठीक है, तो वेरी गुड। स्थानीय मृतभक्षी कैसे बोलते हैं? जो हर जगह इजीली अवेलेबल होते हैं, और हर जगह इजीली अवेलेबल होती है आपकी क्या, चींटियां। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, इनमें से सही तत्व चुने ब्रॉन्ज के बारे में, ठीक है, जो कि आपका गोलकोंडा में, ठीक है, तोपे को गोले बनाने के लिए यूज होती थी। कांस एक तत्व है, कांस एक मिश्रित धातु है जो कि कॉपर और जिंक से बना हुआ है। कांस एक मिश्रित धातु है जो कॉपर और टिन से बना हुआ है, ठीक है। कांसा एक मिश्रित धातु है जो कॉपर और प्लेटिनम से बना हुआ है, ठीक है।
तो बताइए कौन सा सही है? सर वल्चर क्यों नहीं? वल्चर हर जगह नहीं मिलते, तुम्हारे घर में मिल रहा है क्या? लोकल कैसे हो जाएगा? ठीक है, तो वेरी गुड। ठीक है, तो कहाँ कहाँ सा एक, एक ट्रिक बताई थी, मेरा ब्रदर कोटी देता सबको गोटी, तो कॉपर और टिन से मिलके बना हुआ है। C will be the right answer. Alloys are the mixture of two metal, the mixture of non metal, the mixture of atoms, ठीक है, the mixture of metal with one और मोर एलिमेंट। ईगल भी तो घर में ना है। अच्छा ईगल लगा दिया क्या मैंने? सॉरी, मेरे को लगा वल्चर ऊपर लिखा हुआ है, वल्चर मैं उसकी बात कर रहा था, लोकल स्कैवेंजर की। ठीक है, तो एलॉयज क्या है? एलॉयज क्या है? एलॉयज क्या है? तो वेरी गुड, जब भी आप किसी भी धातु को एक या एक से ज्यादा अधिक तत्व से मिला दे, आप उसे क्या बोलते हैं? एलॉयज बोलते हैं। अगर ऑप्शन में ये नहीं होता तो फिर सबसे अप्रोप्रिएट आंसर होता कौन सा? The mixture of two metals. ठीक है, दो धातुओं को मिला के आप जो बना दो वो आपका हो जाएगा क्या? Alloys. Select the correct statement about bronze. ठीक है, bronze is an element like iron and silver and silver. ठीक है, bronze is made on melting copper and tin. ठीक है, bronze is very strong and is used in making cannon and statues. The utensil made of bronze are lighter and stronger than that of aluminium. ठीक है, तो आपसे बोल रहा है कांसे के बारे में सही कथन को चुने। कांसा लोहा चांदी और जैसे एक तत्व है, कांसे को तांबे और टिन के पिघलने पर बनाया जाता है। कांसा बहुत मजबूत और इसका उपयोग तोपों और मूर्तियों को बनाने में किया जाता है। कांसे से बने बर्तन एल्यूमिनियम की तुलना में हल्के और मजबूत होते। तो कौन सा सही है? ठीक है, तो देखो ये गलत है, ए गलत हो जाएगा। मेड अप ऑफ कॉपर और टिन, ये सही है। ठीक है, अभी आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था कि इसके क्या बनते हैं। ठीक है, तोप के गोले बन, बनते थे, तोपें बनती थी, और इसके स्टैचू बनते, मेडालियन भी बनते, मेडालियन मतलब पदक भी बनते। आपने कांसे का पदक सुना होगा, ये सही है। तो बी और C, A will be the right answer.
बाकी डी गलत है। ठीक है, select from the following a group of comprises of method of cooking food. ठीक है, निम्नलिखित में समूह में से चयन करें जिसमें खाना पकाने के तरीके शामिल है। बॉइलिंग, नीडिंग, रोस्टिंग, उबालना, बरसाना, सॉरी सानना, बरसाना, ठीक है, baking, boiling, rolling, frying, soaking, roasting, baking, frying, roasting. तो very good answer to this question will be baking, frying, roasting, सेकना, तलना, भूनना, ये तीनों आपके क्या है, कुकिंग फूड है। Bronze is a mixture of two metal, these two metal are copper zinc, copper tin, copper iron, aluminium tin. तो ब्रॉन्ज क्या है, एक मिक्सचर है, एक मिश्रण है दो तत्वों का। ये दो तत्व कौन कौन से, ठीक है, तो answer to this question will be, ठीक है ब्रदर हमारा क्या है, कोटी, B will be the right answer. Brass दो धातुओं का मिश्रण है, ये दो धातु कौन सी है, copper zinc, copper tin, copper iron, aluminium और टिन। एनसीएफ बता दीजिए बेटा, शाम की क्लास में आइएगा, उसमें एनसीएफ पूछ लीजिएगा कौन सा एनसीएफ जानना तो। चलिए, तो बहुत बुरा क्या है हमारा, ठीक है, कजन, ठीक है, A will be the right answer. Steel is a mixture of iron copper, iron nickel, iron carbon, iron carbon और निकल। ठीक है, स्टील का एक मिश्रण है, steel is a mixture of. NCF 2022 के भी ड्राफ्ट से क्वेश्चन आ सकता है, क्या पता भाई, मर्जी है, देना है तो दे दे, नहीं दे तो कुछ भी नहीं दे, मर्जी है, मर्जी के मालिक है वहां पे, तुमसे पूछ के थोड़ी पेपर बनाएंगे कि ये दे कि ये नहीं दे। तो very good answer to this question will be iron, carbon और nickel. Next thing is, in Braille script rows of raised dot are made on a thick paper. This script is based on 4 point, 6 point, 8 point, 10 point. ठीक है, तो कितने आपके पॉइंट्स होते, कितने आपके डॉट्स होते?
आयरन और कार्बन क्यों नहीं है? क्योंकि मैंने पहले ही बताया था थोड़ा बहुत अमाउंट में आपका, ठीक है, क्या यूज किया जाता है, निकल भी यूज किया जाता है। तो very good, answer to this question will be six dots. Next thing is Louis Braille was born in which country? Switzerland, America, Germany, France. Louis Braille कौन से देश में पैदा हुए थे? स्विट्जरलैंड, अमेरिका, जर्मनी या फिर फ्रांस में? तो लुई ब्रेल कौन से देश में पैदा हुए थे? तो answer to this question will be, ठीक है, दैट इज फ्रांस में पैदा हुए थे। कब पैदा हुए थे? 4 जनवरी 1809। इसलिए 4 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? ब्रेल दिवस। ठीक है, next thing is Braille script can be read, read by, ready नहीं, रीड बाय, पढ़ा जा सकता है। ठीक है, smelling, hearing, touching, all of the above. ठीक है, तो ब्रेल स्क्रिप्ट को, ठीक है, आपका किसके द्वारा पढ़ा जा सकता है? महक द्वारा, श्रवण द्वारा, छू के या फिर उपरोक्त सभी। ठीक है, तो very good, answer to this question will be छू कर देखते हैं। ठीक है, किस उम्र में, ठीक है, लुई ब्रेल की आंखें चली गई थी? कौन सी वो एज थी जब इन्होंने अपनी आंखें खो दी थी? 2 साल, 3 साल, 5 साल, 6 साल, कौन सी एज में आंखें खो दी थी? तो वेरी गुड, याद रखिएगा, ठीक है, 3 साल की उम्र थी जब इन्होंने अपनी आंखें खो दी थी। ब्रेल स्क्रिप्ट का आविष्कार किस सन में हुआ? 1809, 1819, 1824, 1828। तो ब्रेल स्क्रिप्ट का आविष्कार किस सन में हुआ? किस सन में आपकी ब्रेल लिपि का आविष्कार हुआ? जल्दी, फास्ट, फुर्ती में, कब हुआ था? Very good, answer to this question will be 1824 में। ठीक है, और कितने साल के थे ये? कितने साल के थे जब ब्रेल का आविष्कार हुआ? ए 12 साल, बी 14 साल, सी 16 साल, डी 18 साल। ठीक है, कितने साल के थे जब ये ब्रेल का आविष्कार हुआ था?
तीन साल के थे। अबे तीन साल में तो आंखें ही गई थी, तीन साल में आंखें गई, आंख गई और एक आविष्कार, ये लो ब्रेल, गजब, वेरी गुड। आंसर इज पंद्रह साल के थे, इनमें से कोई भी नहीं है। देख रहा था कितना ध्यान से सुन रहे हो, ठीक है, देखो सोलह। चलो नेक्स्ट थिंग इज आओ बर्तन बनाए। अब देखो इस चैप्टर में क्या, अक्सर कर आपके घर में ये बर्तन, मिट्टी का बर्तन आपने यूज किया होगा, है ना। इस मिट्टी के बर्तन में आपका पानी ठंडा रहता है। वो कौन सी प्रक्रिया है जिसके कारण से मिट्टी के बर्तन के अंदर पानी ठंडा रहता है, हमको बस ये जानना है, ठीक है। तो इस प्रक्रिया का नाम है वाष्पीकरण। अगर आपसे कोई भी पूछे मटके के अंदर पानी ठंडा क्यों रहता है, आप बताओगे वाष्पीकरण के कारण। अब 2019 में जब ऑफलाइन पेपर हुआ था तो वाष्पीकरण के बारे में कुछ एडवांस फॉर्म ऑफ सवाल आए थे। Advance form of in the sense कि साइंस से रिलेटेड आए थे। अब देखो ये सवाल कैसे होते हैं, इनके लिए आपको कुछ चीजें समझनी पड़ेगी। तो देखो पहली चीज तो एक प्रोसेस समझो, इवेपोरेशन क्या होता है, वाष्पीकरण क्या होता है। अगर आप जल को, वाटर को वाष्प में कन्वर्ट कर रहे हो, जल को वाष्प में, इसको हम बोलेंगे वाष्पीकरण। एक इसका ऑपोजिट होता है कंडेंसेशन, संघनन। अगर हम वाष्प को, वेपर को वाटर में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो वाष्प को जल में वापस कन्वर्ट कर रहे हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, संघनन, ठीक है। अब देखो, अब आपके बेसिकली एक क्वेश्चन आया था कि वो कौन सा कारक है, ये आपका ऑनलाइन में भी पूछा गया है, ये आपका ऑफलाइन में भी पूछा गया है, ठीक है। तो देखो इवेपोरेशन जो है, वाष्पीकरण जो है, ठीक है, ये चार घटकों पे, चार घटकों पे निर्धारित होता है, ठीक है। तो पहली चीज याद रखना, इवेपोरेशन जो है ये आपका चार घटकों पे निर्धारित होता है, ठीक है। कौन कौन से ये चार घटक है? नंबर वन, ठीक है, अगर किसी जगह का सरफेस एरिया, सतही क्षेत्र, सतही क्षेत्र, जैसे कि सपोज करो ये सतही क्षेत्र ज्यादा है, ये सतही क्षेत्र कम है, ठीक है। तो सतही क्षेत्र अगर ज्यादा है तो वाष्पीकरण ज्यादा होगा, ठीक है, पहली चीज याद रखना, ठीक है, अगर सतही क्षेत्र सरफेस एरिया, जैसे कि ये सतही क्षेत्र ज्यादा है, ये सतही क्षेत्र कम है, तो वाष्पीकरण कहाँ ज्यादा होगा, ए में बी में? वाष्पीकरण कहाँ ज्यादा होगा, ए में या बी में? जल्दी बताओ। ए में, वेरी गुड, ठीक है। दूसरी चीज, एक मिनट, दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये बोलता है कि अगर टेम्परेचर, तापमान ज्यादा है तो वाष्पीकरण भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो मेरे को बताओ, ठीक है, रेगिस्तान और मनाली वाष्पीकरण, वाष्पीकरण दर कहां ज्यादा होगी? रेगिस्तान या फिर मनाली, तो वाष्पीकरण की दर कहां ज्यादा होगी? सर जी लुट्टा मानसून क्या है, प्लीज टेल मी। बेटा मेरे को भी पहली बार सुन रहा हूं लुट्टा मानसून, ज्योग्राफी वाले मास्टर से पूछना अपना। तो वेरी गुड, रेगिस्तान में ज्यादा होगी। तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट कहता है कि अगर आपका <coughs> स्पीड ऑफ विंड, ठीक है, स्पीड ऑफ विंड मतलब, ठीक है, वायु की गति ज्यादा है तो इवेपोरेशन ज्यादा होगा। ठीक है, तो स्पीड ऑफ विंड ज्यादा है, ठीक है, तो भी आपका कहां ज्यादा होगा, ठीक है, वाष्पीकरण ज्यादा होगा। और चौथा बोल रहा है कि अगर आपका ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी आर्द्रता, आर्द्रता कोस्टल एरियाज में ज्यादा रहती है, आर्द्रता, ठीक है, ज्यादा है तो इवेपोरेशन वाष्पीकरण कम होगा। ठीक है, तो वाष्पीकरण आपका क्या हो जाएगा, ठीक है, कम होगा। तो ये चार फैक्टर है जिन पे वाष्पीकरण आधारित था। अब इसी के ऊपर कैसे ऑनलाइन में क्वेश्चन आया था, कैसे ऑफलाइन में क्वेश्चन आया था, तो देखो क्वेश्चन क्या था, निम्न में से किसमें सबसे कम वाष्पीकरण दर होगी?
तो निम्न में से किसमें सबसे कम वाष्पीकरण दर होगी? ए बी सी डी। ठीक है, कम तापमान ज्यादा आर्द्रता में, ठीक है, कम सतह क्षेत्र कम तापमान में, ठीक है, कम तापमान कम वायु गति में, ठीक है, कम वायु गति ज्यादा आर्द्रता में। जल्दी बताओ किसमें आपकी सबसे कम होगी। अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ गया तो आप ये कर दोगे तुरंत। बी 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 बी, देखो कम तापमान, आंसर इज सभी में। दैट मीन्स हम क्यों लोग क्या रट्टू तोते हैं, क्योंकि ये जो ऑप्शन था यही ऑप्शन उस क्वेश्चन में था जो कि सही आंसर था। तो बहुत सारे लोगों ने हमने क्या रट रखा है इसलिए बी लगा रहे, क्योंकि हमने क्वेश्चन के ऑप्शन तो ढंग से पढ़े ही नहीं। पढ़े होते तो सभी लगा देते कि सर सभी में कम होगा, बट हम क्या करें, हम रट्टू तो होते हैं बचपन से, हम रटना सीखे, जो समझ में नहीं आता कंसेप्ट उसे रट लेते, हम मास्टर बनने जा रहे हैं। ठीक है, दिक्कत तो ये है ऑल ऑप्शन में ना था तो बुद्धि भी लगानी होती है, ऑल ऑप्शन में नहीं था तो बुद्धि नाम की एक चीज होती है जो लगानी होती है पढ़ते टाइम जब करते हैं क्वेश्चन, है ना। ऑल ऑप्शन में नहीं था। जब तापमान कम होगा वैसे ही आपकी वाष्पीकरण कम हो जाएगी, ठीक है, ज्यादा आर्द्रता में आपकी वाष्पीकरण क्या हो जाती है, कम हो जाती है, तो इसमें भी आपका वाष्पीकरण कम होगा। कम सतही क्षेत्र है, कम तापमान है, वैसे ही वाष्पीकरण कम होगा। कम तापमान है, कम वायु गति है, ठीक है, वैसे ही वाष्पीकरण कम होगा। कम वायु गति है, ज्यादा आर्द्रता है, वैसे ही वाष्पीकरण कम होगा। ठीक है, इसलिए कहते हैं नक्कल में अक्कल की जरूरत होती है, ऐसे ही नहीं कहा बताई।
ठीक है, एक कहावत आए, सबसे कम क्यों पूछे सर, यही तो क्वेश्चन था। बस ये था कि उसमें ऑप्शंस में ये थे, ज्यादा तापमान ज्यादा ही सतही क्षेत्र, कम सतही क्षेत्र ज्यादा तापमान, ज्यादा सतही क्षेत्र कम तापमान, कम सतही क्षेत्र कम तापमान, ये एक्चुअल ऑप्शन थे। मैंने सारे ऑप्शन ही बदल दिए। ठीक है, चलो दूसरा क्वेश्चन, इन चार इमेजेस में से ए, बी, सी, डी, ठीक है, इन चार आकृतियों में से सबसे कम, ठीक है, स, आ, सबसे कम वाष्पीकरण कहां होगा? इन चार आकृतियों में से सबसे कम वाष्पीकरण कहां होगा? Very good, answer to this question will be D. Reason is क्योंकि सतही क्षेत्र सबसे कम है, सरफेस एरिया इसका क्या है, इतना सा है, इतना सा, तो सबसे कम सतही क्षेत्र पे आपका क्या हो जाता है, सबसे कम होने लगता है क्या, that is वाष्पीकरण। चलो, water remains cools in earthen pot due to the principle of, किस किस सिद्धांत के कारण मिट्टी के बर्तन में पानी ठंडा रहता है? संघनन, वाष्पीकरण, सिंचाई या प्रसार? जल्दी बताओ। तो answer to this question will be B, वाष्पीकरण के कारण। ठीक है, water we use for drinking is distil water, fresh water, potable water, rain water. जो पानी हम पीने के लिए उपयोग करते हैं वो पानी कौन सा होता है? जो पानी हम लोग पीने के लिए उपयोग करते हैं वे पानी कौन सा होता है? तो जो पानी हम लोग पीने के लिए उपयोग करते हैं वो पानी कौन सा होता है? पेयजल कहलाता है। ठीक है, C will be the right answer. Temporary hardness of water contain, ठीक है, अब ये थोड़ा सा कंसेप्ट है, ये समझ लो, वरना ये गलत कराओगे तुम लोग। देखो, हार्डनेस ऑफ वाटर की अगर हम बात करें, ठीक है, जल में आपका कठोरता की बात करें तो दो तरह की हार्डनेस होती है, एक होती है टेम्पररी अस्थाई और एक होता है स्थायी, परमानेंट, स्थायी, ठीक है, अस्थाई। ये दोनों ही आपके, ठीक है, कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स की वजह से होती है। ये भी कैल्शियम और मैग्नीशियम की वजह से, ये भी आपका कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स लवण की वजह से होती है, ठीक है। फर्क सिर्फ इतना है, ये लवण अलग-अलग होते हैं। यहां जो लवण होते हैं, यहां जो सॉल्ट्स होते हैं, ये होते हैं कौन-कौन से, कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट। और यहां जो सॉल्ट्स होते हैं ये होते हैं सल्फाइड और क्लोराइड, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है temporary hardness of water contain carbonate of calcium, chloride of calcium, sulphide of magnesium, bicarbonate of calcium and magnesium. कब तक होगी सर क्लास? कहीं जाना है, शादी है किसी की, एग्जाम है, पढ़ लो शांति से। कब तक होगी सर जी? मैप वाले क्वेश्चन करा दीजिए, क्लास फोर्थ में आते हैं वो। सर CTET ओएमआर सीट पर एक वीडियो डाल दीजिए प्लीज। सौरभ वर्मा उसमें क्या वीडियो डाले? ओएमआर कैसे भरे भाई? ऐसे भरते। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसी वीडियो आएगी नहीं, ऐसी वीडियो भी आएगी, लोग तुम्हें ऐसे भरना सिखाएंगे। ऐसे चार गोले होते, इन चार गोलों को देखे ऐसे भरे। अब ये कोई देखने लायक वीडियो थी, बट फिर भी लोग इसे देखते। सर ट्रेन वाले क्वेश्चन कराओ प्लीज, फिफ्थ क्लास में आएंगे। चलिए, तो answer to this question will be D, calcium और मैग-, मैग्नीशियम का बाइकार्बोनेट, ठीक है। गेम्स भी प्ले, भाई खेल खेलने से क्या होता है, ठीक है, खेल खेलने से आपका बेसिकली, ठीक है, बॉडी का फिजिकल डेवलपमेंट होता है, मेंटल डेवलपमेंट होता है, इमोशनल डेवलपमेंट होता है, यूनिटी की भावना आती है, कोऑपरेशन, सहयोग, सामाजिक सोशल स्किल, ये सब सीखने को मिलती है, ठीक है। तो बता दो जरा, what is the importance of games, what is the importance of games?
सर आपका सिस्टम चल रहा है, हमारे सारे सिस्टम सिस्टम सब चल रहे हैं, तो very good, answer to this question will be all. हालांकि इससे एक क्वेश्चन भी आया था ऑनलाइन में कि एक औरत है, उसका बेटे की क्या पैर टूटी हुई है, तो वो उसको कौन कौन से खेल खेलने को सजेस्ट करे, ऐसा एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एक माँ है, उसके बेटे की ऐसे ऐसे पैर टूटी हुई है, वो लंगड़ा लंगड़ा के चल रहा है, तो वो कौन कौन से खेल खेले, क्रिकेट खेले, हॉकी खेले, फुटबॉल खेले, फुटबॉल खेले, शतरंज खेले, ताश खेले, ठीक है, ताश खेले, शतरंज खेले, लूडो खेले, लूडो खेले, लंगड़ी खेले, खो खो खेले। बताओ भाई, अब ये कोई क्वेश्चन है, ये कोई पूछने लायक क्वेश्चन है, बट ये भी क्वेश्चन पूछा गया। सर ओएमआर फिल करने में टाइम लगता है, चार पेपर ही कवर हो रहे हैं, तो एक काम करें कि मॉक टेस्ट लगाएं, उसके लिए क्या करें, मार्केट से एक वो खरीदे ओएमआर, ठीक है, मार्केट में मिल जाते हैं सैंपल ओएमआर, ठीक है, उसको भरने की कोशिश करें घर पे बैठ के। बताओ भैया क्या खेल है वो, ठीक है, तो क्या खेल है, ताश खेल ले, जुआरी बन जाए हमारा लड़का, शतरंज खेल ले, लूडो खेल ले। हेयर कम्स अ लेटर, ठीक है, इस चैप्टर में आपको मोड ऑफ कम्युनिकेशन बताया। मोड ऑफ कम्युनिकेशन मतलब, ठीक है, संचार के तरीके। भाई संचार दो तरीके से होता है, ठीक है, मौखिक हो सकता है, अमौखिक हो सकता है। मौखिक में आप रिटर्न लिखित दे सकते हो और संवाद रूप से दे सकते हो, ओरल फॉर्म में दे सकते हो, ठीक है। अमौखिक में, ठीक है, जिसको नॉन वर्बल कम्युनिकेशन बोलते हैं, अबा दबा आ अबा जबा के दबा आ दबोते अब का है, ठीक है, या फिर साइन लैंग्वेज से आप समझा सकते हो, साइन बोर्ड से समझा सकते हो, जैसे कि कईयों जगह पे आपने ऐसे साइन बोर्ड बने देखे होंगे। तो इसका मतलब क्या है, बीड़ी पीना यहाँ मना है, ठीक है, तो आप साइन बोर्ड से भी समझा सकते हो। इसके अलावा आपका क्या रहता है, ठीक है, चिट्ठी आई है यहाँ पे, इसी चैप्टर के अंदर चिट्ठी के बारे में आप पूछा गया है। तो देखो चिट्ठी, यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है, एक तो पिन के बारे में बन सकता है कि पिन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप सभी को पता है पिन का फुल फॉर्म क्या होता है, पोस्टल इंडेक्स नंबर। फिर पहला पोस्ट ऑफिस कब, तो पहला पोस्ट ऑफिस आपका, ठीक है, 1774 में कलकत्ता में खुला था, ईस्ट इंडिया कंपनी ने खुलवाया था।
ठीक है, फिर दूर संचार के तरीके। दूर संचार का मतलब होता है बैठे बैठे दूर के व्यक्ति से बात कर लेना, ठीक है, और या फिर दूर तक अपना संदेश पहुंचा देना। तो टेलीविजन से आ सकता है, रेडियो से आ सकता है, ईमेल से आ सकता है, ठीक है, आपका डिश टीना से आ सकता है, पेजर से आ सकता है, वॉकी टॉकी से आ सकता है, बहुत सारी चीज़ है, फ़ोन से आ सकता है, ठीक है। और फिर होता है एक मास कम्युनिकेशन। मास कम्युनिकेशन का मतलब होता है बैठे बैठे आपका, ठीक है, हाँ जी ये विशाल जी छोड़ दिया, ठीक है, बैठे बैठे आपका, ठीक है, जन काफ़ी सारे लोगों तक हमारी बात पहुंचे। तो बैठे बैठे काफ़ी सारे लोगों तक बात पहुंच जाती है, न्यूज़पेपर से पहुंच जाती है, टीवी से पहुंच जाती है, रेडियो से पहुंच जाती है भाई, है ना। चलो तो बताइए, पहला पोस्ट ऑफिस भारत में कब आया था? पहला पोस्ट ऑफिस भारत में कब आया था? तो very good answer to this question will be 7074 में, ठीक है। What is pin? Pin का फुल फॉर्म क्या है? Postal index number, proper index number, police index number, personal index number. Pin का फुल फॉर्म क्या है? चलिए, तो पिन का फुल फॉर्म क्या है? पोस्टल इंडेक्स नंबर, डाक सूचकांक संख्या। Which one of them is not the method of mass communication? इनमें से कौन सा जनसंचार का तरीका नहीं है? Radio phone, radio, email, newspaper, telephone. तो कौन सा जनसंचार का तरीका नहीं है? डलहौजी चाचा लाए थे क्या? ट्रेन लाए थे, ठीक है, तो वेरी गुड। कौन सा आपका जनसंचार का तरीका नहीं है? Answer to this question will be very good D. अरे वो गधेड़ो, ठीक है, जनसंचार का तरीका नहीं है, टेलीफोन नहीं है। गाना सुना होगा ना, मेरे पिया गए रंगून किया है वहां से टेलीफोन, तुम्हारी याद सताती है, जिया में आग लगाती है। तो जो पिया है और पिया की प्रियसी है, उन दोनों के बीच में वार्तालाप चल रही है, मोहल्ले वाले नहीं सुन रहे, पूरा जिला नहीं सुन रहा कि पूरा जिला उनकी लाइन में लाइन बुलाए, हाँ और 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 बात कर भैया, भैया तुम और बात कर लेना अपनी मैडम से। गधो। जनसंचार का मतलब क्या होता है? लोगों लोगों तक बात पहुंचे। टेलीफोन से तुम सब सारे लोगों तक बात पहुंचा देते हो।
ठीक है, रेडियो तुम्हारा लोगों तक बात जाती है, ये आकाशवाणी है, आप अभी सुन रहे हैं खेतों की कृषि से। ईमेल तुम्हारा कई लोगों पे जाता है, न्यूज़पेपर तुम्हारा कई लोगों पे जाता है, तो ये सारे के सारे तो जनसंचार हो गए। चलो, when a magnet is suspended it stops at the direction north south east west east south south west. Email भी तो हो सकता है सरिता कुमारी। दिक्कत ये है ना, हम टेक्नोलॉजी हाथ में ये ये तो आ गया है बट इसका यूज करना नहीं आया। ठीक है, एक मेल मर्ज नाम की चीज होती है, मेल मर्ज से मैं दस हजार लोगों तक अपना मैसेज पहुंचा सकता हूं। ठीक है, दस हजार लोगों को एक साथ टेलीफोन करके नहीं बुला सकता कि आज मेरे यार की शादी है आ जाओ नचने के लिए। चलो, तो answer to this question will be, ठीक है, नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में आपकी सस्पेंडेड रहती है। अब एक चैप्टर है जिसमें आपका बेसिकली क्या बताया गया, जानवर और उनके उपयोग बताए गए, तो इनमें से कौन सा बीस्ट ऑफ बर्डन है? सर CTET लैंग्वेज वन टू भरू हिंदी संस्कृत है, कैसे भरू हिंदी संस्कृत है मतलब कैसे भरू? पहली बार पेपर दे रहे हो क्या? आज खो खो खेलते समय हार्ट अटैक आ गया, बहुत बढ़िया। चलो, तो बीस्ट ऑफ बर्डन किसे बोला जाता है? गधे को बोला जाता है। C will be the right answer. Find out the incorrect statement. Braille script can be read by touching. Louis Braille lost his eye in three year of age. Braille script has eight dot. Braille was born in France. First time है मेरा तो, तो कैसे क्या भरना हो उसमें तो ऑप्शन भरने होते, तुम्हें आंसर आ रहा है, आंसर आ लगाओ, ठीक है, गोला भर दो, ये थोड़ी है हिंदी लिखने पहुंच जाओगे वहां पे। चलो, तो very good, answer to this question will be Braille script में आठ डॉट होते हैं, यही गलत है। ठीक है, find out the correct statement. Peacock is the largest bird in the world, eagle tail is cylindrical, parrot is a carnivorous bird, tailor bird uses beak as a needle. सही कथन का पहचान करें।
ठीक है, तो सही कथन क्या क्या है? एक तो ईगल की टेल कैसी है, सिलेंड्रिकल है, और टेलर बर्ड आपकी, ठीक है, बीक नीडल की तरह यूज करती है, ठीक है। अ हाउस लाइक दिस, ठीक है, इसमें इस चैप्टर में आपको क्या बताया गया है कि भाई तरह तरह के, के घर होते हैं, ठीक है। सबसे पहला घर आपको ये दिखाया गया है, ठीक है, मतलब एनसीईआरटी में नहीं दिखाया, ये तो मैंने इमेज लेके दिखा रहा हूँ कि ये घर आपके बांस के बने होते हैं और बांस के पोलों के ऊपर 10 से 12 मीटर ऊंचे या फिर तीन सॉरी फीट ऊंचे या फिर 3 से 3.5 मीटर ऊंचाई पे खड़े किए जाते हैं। इन छतों की घर कैसी होती है, ढालू होती है, ताकि आपका बारिश का पानी इस पर रुक ना पाए। जब रात में ऊपर चढ़ना होता है, ठीक है, तो यहाँ सीढ़ी लगी रहती है, रात में आपका सोते टाइम पे सीढ़ी ऊपर खींच लेते हैं ताकि कोई जंगली जानवर घर के अंदर ना घुस जाए। ऐसे घर आपके मोलन गांव में असम में देखने को मिलते हैं। दूसरा घर आपका ये दिखाया गया है जो कि पत्थर से बना हुआ है, ठीक है, पत्थर और चूने से, ठीक है। ये घर आपका मनाली का घर है। इसकी घर भी कैसी होती है, ढालू होती है, क्योंकि यहाँ पे बर्फ और बारिश बहुत होती है, ठीक है। दूसरी चीज आपका ये जो आपके आ, है मतलब पहाड़ी एरियाज में, ठीक है, बनाए जाते हैं, एज वेल एज ऐसे ही सेम घर जम्मू कश्मीर में भी बनाए जाते हैं, ठीक है। अंदर जब जम्मू कश्मीर में जाते हैं तब ऐसे घर वहाँ पे भी देखने को मिलते हैं। फिर ये जो घर आपका बताया गया ये राजस्थान का घर बताया गया है। यहाँ पे आपकी जो छत होती है वो कटीली झाड़ियों से बनाई जाती है और जो आपका घर रहता है वो आपका गीली मिट्टी से बनाया जाता है। फर्श को आपका गोबर से लीपा जाता है ताकि आपका <coughs> सर ये पानी में बहता नहीं है बेटा, 10 से 12 फुट ऊंचा है ना, पानी में कैसे बह जाएगा? सुनामी पुनामी आए तब तब तय बह है, ऐसे थोड़ी ये ऐसे ही बह जाएगा। सुनामी पुनामी आए तब बहेगा, ठीक है। फिर आपका जो ये फर्श रहता है ये गोबर से लीपा जाता है, गोबर आपका कीड़ों को दूर रखता है, ठीक है। तो that is आपका सर स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीन बड़ी कर दो। पूजा रिपुल पूरा का पूरा नोट्स ले लेना, काय स्क्रीनशॉट के चक्कर में मर रही है। क्वेश्चन भी मिल जाएंगे, आंसर भी मिल जाएंगे लगे लगाए, कंसेप्ट वाले जो क्वेश्चन कराए थे वो भी मिल जाएंगे, ठीक है। टेलीग्राम से उठा लेना, ठीक है। EVs by Bhawani sir, यही पूरा कॉपी करके सर्च कर लेना जो तुम्हारा क्लास में लिखा हुआ है, ठीक है। फिर हाउस लाइक दिस, इसमें आपका ये डल झील में ये शिकारा दिखाया गया है और साथ में एक छोटा सा टापू दिखाया गया है। इस टापू को हम बोलते हैं चार चिनारी। ये चारों तरफ से आपका चिनार के पेड़ से घिरा हुआ है और इसके सराउंडिंग में नीली पहाड़ियां बोली गई है, ठीक है। तो ब्लू माउंटेन्स बोले गए। क्लियर है? क्लियर है?
चलो तो आ जाओ। Molan is a village located in Rajasthan, Andhra Pradesh, Mizoram, Assam. Molan गांव कहां स्थित है? सर हमें तो नहीं मिलता, तुमने सर्च ही नहीं किया होगा। डोंगा नाव, बेटा डोंगा नाव सोमिया राजपूत, वो क्लास फिफ्थ एनसीईआरटी का चैप्टर है, शेल्टर सो भाई डोंगा के लिए डट जाओ। हाउस बोट डोंगा। सर जी बताओ नोट्स कहाँ मिलता? अरे EVs by Bhawani sir search कर लेना टेलीग्राम पे, वहीं पे डल जाएगा। चलो very good, answer to this question will be Assam. Molan गांव कहाँ पे? असम पे। ठीक है, देखो ये सारे क्वेश्चन जो है ये वाले, ये सारे CTET के। एक गांव में अपने घर के बारे में एक छात्र द्वारा निम्नलिखित पैराग्राफ पढ़े। मैं एक गांव से आया हूं, यह हमारे स्थान पे भारी बारिश करता है, तीन से साढ़े तीन मीटर या दस से बारह फीट ऊंचे घर बनाए जाते हैं। इतना ही पढ़ लिया था काफी है, अब पूरा क्वेश्चन मत पढ़ो। ऑप्शन देखो, असम है, असम है, B will be the right answer. ठीक है, फिर से पढ़ो। ग्रामीण क्षेत्र में घरों की संरचना जलवायु परिस्थितियों से जुड़ी होती है जिसमें निर्मित होता है। एक गांव जहां घर की निम्नलिखित विशेषता है, मकान मजबूत बांस के खंभों पे तीन मीटर से साढ़े तीन मीटर। अब आगे मत पढ़ो, असम ढूंढो, असम है, असम है, असम है, असम है। ठीक है, match each of the following with the correct description of common houses built in that area. ठीक है, तो मनाली में बांस के खंभे पर बने ऊंचे घर, राजस्थान में पत्थर लकड़ी से बने तिरछे घर, असम में हाउस बोट, लद्दाख में कीचड़ से, कीचड़ नहीं मिट्टी से, गीली मिट्टी से, गीली मिट्टी, मिट्टी से बने घरों की छत, कटीली झाड़ियां, लकड़ी से पत्थरों से बने घर, फर्श और लकड़ी की छत। तो देखो अब आपको एक करेक्ट मैच करना है कि कौन सा किससे मैच कर रहा होगा। मनाली में आपके हाउस किससे बने थे? स्टोन एंड वुड, तो ए को मैच करा दो सेकंड से। राजस्थान में आपका गीली मिट्टी के फोर्थ से मैच करा दो। असम में आपका कैसा बांस के घर, फर्स्ट से मैच करा दो। लद्दाख में आपका कैसा होगा, ठीक है, ये house made of stone with floor and wooden ceilings. ठीक है, तो सही ऑप्शन क्या हुआ, that is second, fourth, first, fifth, second, fourth, first, fifth, second, fourth, first, fifth. B will be the right answer, B.
चलो, Why people at some places mop their house with cow dung? क्यों लेपते हैं भाई, गोबर से क्यों लीपते हैं? किल द इंसेक्ट, कीटों को मारता है, यह चिकनी बनावट देता है, यह सतह को खुरदरा बनाता है, यह कीटों को दूर रखता है। क्यों बनाते हैं? शाम की क्लास का टाइम क्या है? शाम को सात बजे होगी और उसमें पेडागोजी चलेगी भाई, पेडागोजी की प्रैक्टिस होगी उसमें। तो very good answer to this question will be कीड़े दूर रखने के लिए यह कीड़ों को दूर रखता है। ठीक है। Eskimo makes his house that is igloo from ice, what is the reason for this? Eskimo बर्फ से अपना घर यानी इग्लू बनाते। देखो इग्लू सबसे ज्यादा किस साइड बनते, आपको ये भी पता होना चाहिए, ग्रीनलैंड, अलास्का, ठीक है, कनाडा और एंटार्क्टिका, इन रीजन्स में आपका इग्लू बनाए जाते हैं, बर्फ के घर होते हैं। ठीक है। What is the reason for this? Only ice is available in polar region. ध्रुवीय क्षेत्रों में केवल बर्फ उपलब्ध है। Ice does not allow cold air and water to come inside. बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देता। The air between the ice wall prevent the inside heat from escaping. बर्फ की दीवारों के बीच में हवा अंदर की गर्मी को भागने से रोकती है। Ice is available of free of cost, other material will be cost a lot. तो very good answer to this question will be जो हवा रहती है बर्फ की दीवारों के बीच में, ये गर्मी को भागने से रोकती है। चार चिनारी एक छोटा टापू है जो कि आपका पाया जाता है राजस्थान में, अंडमान में, जम्मू कश्मीर में और तमिलनाडु में। चार चिनारी कहाँ पाया जाता है? चलिए, तो चार चिनारी आपका कहाँ पाया जाएगा? That is Jammu and Kashmir में। ठीक है, ये चिनार के पेड़ों से। Poplar is a tree found in Kerala, Abu Dhabi, Ladakh या असम। पोपलार कहाँ देखने को मिलता है? पोपलार कहाँ देखने को मिलता है? आयुष सर की क्लास शाम को चलेगी और कब चलेगी? चलिए, तो पोपलार कहाँ देखने को मिलता है? एक तो लद्दाख में, ठीक है, और लद्दाख के अलावा जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, चलिए इसके आगे की कहानी अपन कल करेंगे। तो कल अब मैं आपकी थर्ड क्लास की एनसीईआरटी खत्म हो जाएगी, साथ ही साथ फोर्थ क्लास की एनसीईआरटी चालू हो जाएगी, जिसमें आपका सिक्सटी परसेंट तक कल फोर्थ क्लास की एनसीईआरटी कवर हो जाएगी। ठीक है, विद क्वेश्चंस। ठीक है, तो क्वेश्चंस भी आपको मतलब क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस करा दूंगा कि भाई इस चैप्टर से ऐसे क्वेश्चन बन रहे। ठीक है, क्लियर है?
हिंदी वाला गलत है, हिंदी वाला भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ठीक है, तो मिलते हैं कल ग्यारह बजे। Till then have a nice day, bye bye, good day, take care, thank you.